दिव्य हिंदी, अकोला की टॉप 10 न्यूज Power by Commerce Point अकोला मध्यप्रदेश में OBC का राजकी आरक्षन लागू होते ही राज्य में राजनीतिक सरगर्मिया तेज हो गई है महाविकास आघाडी सरकार पर निशाना साधा जा रहा है भारतिय जनता पार्टी ने आकरामक रूख अपनाते हुए आंदोलन छेर दिया है अकोला के गांधी रोड पर ओपन थियेटर के सामने भाजपा पदाधिकारी व कारेकरताओं ने रास्ता रोग को आंदोलन किया शिवसेना प्रमुक तथा प्रदेश के मुख्यमंत्री उधव ठाकरे के आदेश पर अकोला में दो जिला अध्यक्ष बनाए गए जिसमें विधायक नितीन देशमुक को बालापूर्व मूर्तिजपूर विधान सभा निर्वाचन क्षेत्र जबकि अकोला पूर्व तथा अकोला पश्चिम व अकोट इन विधान सभा निर्वाचन क्षेत्र के लिए गोपाल दातकर को जिला प्रमुक की कमान सौपी गई है बांधों में गाद इकठा होने में उनकी जलसंग्रह शमता घड़ गई थी इसलिए गाद निकाल कर किसानों की क्रिशी भूमी को उपजाओ बनाने जिला प्रशासन ने गादमुक्त बांध व गाद्युक्त शिवार उपक्रम शुरू किया उपक्रम अकोला जिले की सभी तहसीलों में जनसहयोग से चलाया जा रहा है जिसके तहट 34 प्रकरणों से अब तक 3637 घनमीटर गाद निकाला गया स्थानिय रामदास पेट पुलिस को गुरुवार 19 मैं को तड़के एक जानकारी मिली की सफेद रंग के वहन क्रमाक MH30 BD 3863 में मवेशियों को बेरहमी से लादा गया है जिन्हें कतल करने के लिए फता चौक से खंगपुरा होते हुए मोमिन पुरा ले जाया जा रहा है इस जानकारी के आधार पर पुलिस ने गौवश तश्क्रों को पकड़ कर गौवन्शों की जन बचाए जिले में मानसुन पूर्व मौसम में बदलाव का दौर जारी है इसी कड़ी में गुरुवार 19 माई को दोपहर बाद मौसम में हुए परिवर्तन के बाद जिले की तेलहारा तहसील के ग्रामी नंचलों में बेमौसम बारिस हुई इस बीच चली तेज हवा के थपेडों के कारण मकानों की छतों में लगे टिन उखण गए पपीते सहित केले के पेड़ धराशाई हुए शहर के मुख्य मारगों पर बड़ी संख्या में वाहन सडकों पर खड़े रहते हैं महात्मा गांधी रोड, तिलक रोड, ओपन थेटर रोड, वाशिम स्टैंड, स्टेशन रोड, जठार पेट, पुराना शहर की बस्तियां आदी क्षेत्रों में कहीं भी पाकिंग जोन नहीं है जहां जहां पाकिंग की विवस्था है उन क्षेत्रों में अतिक्रमन हो गया है इसलिए पाकिंग जोन का निर्मान बहुत ज़रूरी है खाल ही में महराष्ट्रा के उपमुख्यमंत्री श्री अजित पवार ने अकोला निवासी 10 वर्षिय सोमया अभिनंदन गुपता को प्रशंसा पत्र देकर सम्मानित किया उन्होंने सितार के उनके असाधारन कोशल और उनके समगर प्रदर्शन के लिए उन्हें बधाई दी और कहा कि वो देश के लिए एक गौरव है जिन्होंने अपने समरपन से विभिन राष्ट्रिय और अंतराष्ट्रिय पुरस्कार अरजित किये है जिला परिशद उपकर योजना 2022-23 के अंतरगत जिला परिशद के क्रिशी विभाग के माध्यम से चलाई जा रही योजनाओ के अंतरगत किसानों को 90 प्रतिशत अनुदान दिया जाता है इन में HDPE Pipe, 5HP Electric Motor Pump, Battery Operated Power Sprayer वचार सो पचास जिये सें प्लास्टिक तारपत्री आदी योजनाओ का समावेश है आटीए के अंतरगत निजी शालाओं में 25 प्रतिशत सीटे आरक्षित रखी गई है इन सीटों के लिए शिक्षा विभाग की ओर से ओनलाइन प्रवेश प्रक्रिया चलाई गई रो के तहट 1453 छात्रों का प्रवेश निश्चित किया गया अभी भी 466 सीटे खाली है जिन पर प्रतीक्षा सूची में होने वाले छात्रों को स्थान दिया जाएगा जिले में गौन खनिच धुलाई में हो रही अनियमित्ता तथा अवैट धुलाई पर प्रतिबंद के लिए पटवारी और मंडल अधिकारियों की तहसील स्तर पर उडन दस्तों के रूप में तैनाती की गई है इन्हें बुनियादी सुविधाय मिले इत्यादी मांगो को लेकर पटवारियों ने जिलाधिकारी कार्याले के सामने एक दिवस धरना दिया दिवे हिंदी न्यूज